हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों कल भी मैंने आपको एक वीडियो प्रोवाइड किया था जो कि ELECTRICIAN THEORY का था, उसमें पावर सिस्टम से मैंने क्वेश्चन कवर किया था, लेकिन वो जो आपका क्वेश्चन था वो मैंने आपको दिया था पार्ट वन के अंतर्गत, और ये जो क्वेश्चन है आपका पार्ट टू के अंतर्गत क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, जो कि मैंने यहाँ पर कवर कर दिया, लिख दिया है ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। तो जितने भी छात्र कल क्लास नहीं किए थे उनसे रिक्वेस्ट है कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से जाकर उस लिंक पे क्लिक करके आप आसानी से फर्स्ट क्लास भी देख सकते हैं। और ये जो क्वेश्चन है ITI 2ND YEAR वालों के लिए, और कोई भी वैकेंसी की भी कोई जानकारी आती तो आपको इस चैनल के माध्यम से दिया जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए आज का क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस से थोड़ा सा यहाँ पर जूम कर देता हूँ। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें है इक्कीस से कि निम्न में से कौन से ऊर्जा संयंत्र को ऊर्जा की समान मात्रा का उत्पादन करने के लिए सबसे अधिक क्षेत्र की आवश्यकता है। ऑप्शन आप स्वयं देखकर इसका आंसर दीजिए। जैसे कि पहला ऑप्शन है डीजल ऊर्जा संयंत्र, बी ऑप्शन दिया गया परमाणु ऊर्जा संयंत्र, और सी ऑप्शन दिया गया है सौर ऊर्जा संयंत्र, और डी ऑप्शन दिया गया है उष्मीय ऊर्जा संयंत्र। तो कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है, चलिए सभी लोग बताइए। आप डेली यदि क्लास करते होंगे तो आप सभी को पता होगा, हम जब क्लास कराते हैं तो आपको मात्र पाँच सेकेंड का ही मौका देते हैं और पाँच सेकेंड में ही आपको सभी क्वेश्चनों का आंसर देना पड़ेगा, जैसे कि एक क्वेश्चन के लिए पाँच सेकेंड। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट होता है और ऑप्शन भी आपके सामने है, तो सभी लोग इसका आंसर दीजिए। चलिए सभी लोग बताइए। कुछ लोगों ने आंसर देना शुरू कर दिया है। देखिए दोस्तों यहाँ पर सही हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर, सौर ऊर्जा संयंत्र। क्यों? क्योंकि दोस्तों सौर ऊर्जा जो होता है, सौर ऊर्जा और संयंत्र ये दोनों को समान ऊर्जा की और समान मात्रा की उत्पादन करने के लिए सबसे अधिक क्षेत्र की आवश्यकता होती है। तो इसलिए यहाँ पर हम मारेंगे ऑप्शन नंबर सी जो दिया गया हमारा, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जनरेटर एक हाइड्रो ऊर्जा संयंत्र में टरबाइन के साथ संयोजन में प्रयोग किया जाता है? वाउंड घूर्णक प्रेरक जनरेटर, बी ऑप्शन दिया गया है मुख्य पोल सिंक्रोनस जनरेटर, और सी ऑप्शन दिया गया है स्क्वायरल केज प्रेरण जनरेटर, और डी ऑप्शन दिया गया है बेलनाकार कोर सिंक्रोनस जनरेटर। अरे ये क्या हो रहा है, कुछ लोग तो पहले से ही इसका आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट दे रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, मुख्य पोल सिंक्रोनस मोटर, ये काफ़ी बार रिवीज हुआ है क्वेश्चन। जो लोग यहाँ पर बुक पढ़ते होंगे उनको पता होगा, इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसका तो क्वेश्चन बिना पाँच सेकेंड पूरा किए कुछ लोग इसका दे दिए हैं। चलिए यहाँ पर भी ये ऑप्शन करेक्ट होगा। जो लोग यहाँ पर सी दे रहे थे उनको मैं कहना चाहता हूँ यहाँ पर बी ऑप्शन ही करेक्ट होगा, मुख्य पोल सिंक्रोनस जनरेटर। क्यों? क्योंकि दोस्तों मुख्य पोल सिंक्रोनस जो जनरेटर होता है ये आपका एक हाइड्रो ऊर्जा संयंत्र में टरबाइन के साथ संयोजन में प्रयोग किया जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। इसलिए यहाँ पर हम मारेंगे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर, बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है। क्लियर हो गया दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस पे। कह रहा है क्वेश्चन, केबल की लंबाई और धारिता के बीच संबंध क्या है? कोई संबंध नहीं। बी ऑप्शन दिया गया समान और सी ऑप्शन दिया गया अनुक्रमानुपाती और डी ऑप्शन दिया गया व्युत्क्रमानुपाती। जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो पर लाइक कर दें, और जो लोग अभी नए चैनल से जुड़े हुए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और डेली क्लास से जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। नीचे आपको जो एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबाकर बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दीजिएगा। आपको हर एक वीडियो की जानकारी मिलती रहेगी और लाइव क्लास में आप भाग भी ले पाएंगे। तो देखिए दोस्तों, इसका जो सही हो जाता है हमारा, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें ऑप्शनों में जो हमारा ऑप्शन नंबर सी दिया गया है, ये सी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है अनुक्रमानुपाती। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये जो होता है केवल केबल जो होता है उसमें उसकी लंबाई और धारिता के बीच संबंध जो होता है उसके ये व्युत्क्रमानुपाती होता है, अर्थात सी प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाता है, एल हो जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पर हमारा सी दिया गया है, ये सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, गैस टरबाइन बिजली संयंत्र में रिजर जनरेटर, ठीक है ध्यान से देखिएगा, रिजनरेटर का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? पहला ऑप्शन दिया गया अतिरिक्त हीट का उत्पादन करने के लिए, बी ऑप्शन दिया गया चैम्बर में उच्च दबाव बढ़ा बनाने के लिए, सी ऑप्शन दिया गया उच्च तापमान का उत्पादन करने के लिए और डी ऑप्शन दिया गया निकास गैसों से हीट रिकवर करने के लिए। कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है? सभी लोग इसका आंसर दें। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर, अर्थात निकास गैसों से हीट रिकवर करने के लिए। क्यों? क्योंकि दोस्तों गैस टरबाइन जो होता है बिजली संयंत्र में जो रिजनरेटर होता है उसका इस्तेमाल किया जाता है निकास गैसों से हीट रिकवर करने के लिए। जैसे कि कहाँ पर इकोनोमाइजर का आपने नाम सुना होगा वहाँ पर, और वायु पूर्वतांक जो होता है वहाँ पर, जिसकी सहायता से हम इसको जल भरने में और दहन के लिए इसमें प्रवाहित वायु का जो ताप होता है उसको बढ़ाने के लिए भी किया जाता है। तो इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे। कह रहा है question, hydro electric power system में आवेश टैंक का उपयोग क्यों किया जाता है? पहला ऑप्शन दिया गया टरबाइन की रक्षा के लिए, बी ऑप्शन दिया गया पेन स्टॉक की सुरक्षा के लिए, सी ऑप्शन दिया गया स्पिनवे की सुरक्षा के लिए, या इनमें से कोई नहीं। चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिए।
तो इसका जो उपयोग होता है दोस्तों ये पेन स्टॉक की सुरक्षा के लिए होता है, लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है कि क्यों किया जाता है, मतलब कि ये सुरक्षा के लिए क्यों किया जाता है, क्या इसका कोई इससे आ, कोई हानि होती है जिसके लिए सुरक्षा किया जाता है? तो हम कहेंगे कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर सिस्टम में आवेश टैंक का उपयोग होता है पेन स्टॉक की सुरक्षा के लिए किया जाता है। यह जो होता है पेन स्टॉक पर लगने वाले जो वाटर हैमर होता है उससे बचाता है, ठीक है। और जो सर्ज टैंक का प्रयोग किया जाता है वो उच्च शीर्ष वाले शक्ति संयंत्रों में किया जाता है। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन के अनुसार सही हो जाता है ऑप्शन नंबर जो बी दिया गया है, ये बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम, क्वेश्चन नंबर 26 पे। कह रहा है क्वेश्चन, डीजल पावर स्टेशन की क्षमता कितनी है? आपने डीजल पावर स्टेशन का नाम सुना होगा, लेकिन उसकी जो कैपेसिटी होती है वो कितना होता है? तिरपन से छप्पन प्रतिशत या बाईस से सत्ताईस प्रतिशत या पचासी से नब्बे प्रतिशत या पैंतीस से बयालीस प्रतिशत। कौन सा ऑप्शन आपको करेक्ट लग रहा है? कुछ लोग आंसर ही नहीं दे रहे हैं, कुछ लोग आंसर दे रहे हैं, लेकिन कुछ लोग अभी नहीं दे पा रहे हैं, तुक्का लगा रहे हैं आप। देखिए यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात 35 से 42 प्रतिशत। अर्थात हम कह सकते हैं कि डीजल पावर स्टेशन की जो क्षमता है 35 से बयालीस प्रतिशत होगी, और या होती है भी कह सकते हैं, होगी ही नहीं होती भी है, ठीक है। और डीजल पावर स्टेशन जो होता है तुरंत ही शुरू किया जा सकता है और इसे आपातकालीन स्थितियों में ज़्यादातर प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पे। कह रहा है क्वेश्चन, ट्रांसमिशन के मध्य वोल्टेज को स्टेप अप किया जाता है एफिशिएंट पावर ट्रांसफार्मर बढ़ाने के लिए या मैक्सिमम पावर ट्रांसफर ट्रांसफर के लिए या ट्रांसमिशन हानि कम करने के लिए या वोल्टेज हानि कम करने के लिए। चलिए सभी लोग बताइए कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है। जितने भी लोग वीडियोज देख रहे हैं सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग आंसर देने का प्रयास करें। तो यहाँ पर दोस्तों सही हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर, ट्रांसमिशन हानि कम करने के लिए। क्यों? क्योंकि दोस्तों ट्रांसमिशन के मध्य वोल्टेज को स्टेप अप ट्रांसमिशन हानि को ही कम करने के लिए किया जाता है। अब रीजन क्या है, क्यों ऐसा किया जाता है? तो हम कहेंगे कि ट्रांसमिशन वोल्टेज को बढ़ाने पर धारा का जो मान होता है वो घट जाता है, या हम कह सकते हैं कि जो यहाँ पर आई स्क्वायर आर होता है, जो सूत्र होता है, उसके अंतर्गत हानि जो होती है घट जाती है। आपने आई स्क्वायर आर का नाम सुना होगा, इस पर मैंने बहुत सारे सवाल भी लगाए होंगे। इसके अंतर्गत हम इसको काउंट करते हैं तो इसमें जो आपके हानि होती है वो घट जाती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार सही हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर, ट्रांसमिशन हानि कम करने के लिए। क्लियर होगा दोस्तों? आइए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पे। कह रहा है क्वेश्चन, इनमें से पीक लोड स्टेशन कौन सा है? कम क्षमता के थर्मल प्लांट या डीजल स्टेशन या रन ऑफ रिवर प्लांट या उपयुक्त सभी। देखिए क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी लोग बताइए।
बी नहीं होगा, बी नहीं होगा, कुछ लोग बी इसका आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल गलत आप दे रहे हैं। इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात उपयुक्त सभी। क्यों दोस्तों? क्योंकि पीक लोड स्टेशन जो होता है कम क्षमता के thermal plant, diesel station, run of river plant जो होता है, ये पीक लोड को जो प्लांट होता है उसका कम क्षमता के लिए होते हैं। और इसकी जो अभिकल्पना की बात करें तो ये शिखर जो भार होता है ये वहन करने के लिए होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाता है, अर्थात ए भी सही हो जाएगा, बी भी सही हो जाएगा और सी भी। इसलिए यहाँ पर हम मारेंगे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर। आइए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर उनतीस पे। यदि आपको क्वेश्चन पसंद आ रहा है तो वीडियो पर लाइक कर दें। जितने भी लोग वीडियो पर लाइक नहीं किए सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो पर आप लाइक कर दें। क्वेश्चन नंबर उनतीस पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि ताप शक्ति संयंत्र में भरण जल तापन, अभिताप, अतितापक एवं वायु पूर्व तापक का प्रयोग किया जाता है मुख्यतः, मतलब कि कहाँ पर इसका प्रयोग किया जाता है। चलिए इसका आंसर दीजिए। जैसे कि पहला ऑप्शन दिया गया संयंत्र में बेहतर धूल निस्तारण हेतु, या संयंत्र में बेहतर राख निवर्तन हेतु, या संयंत्र की दक्षता बढ़ाने हेतु, या इनमें से कोई नहीं। चलिए सभी लोग बताइए। क्वेश्चन आपके सामने है, ऑप्शन भी आपके सामने है, कमेंट आपके नीचे है, सबसे पहले आप कमेंट देने का प्रयास करें। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ताप शक्ति संयंत्र में भार जल तापक, अतितापक ये जो वायु होता है वो पूर्व तापक का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? संयंत्र की दक्षता बढ़ाने के लिए किया जाता है। इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो सी दिया गया है, संयंत्र की दक्षता बढ़ाने के लिए, तो ये हमारा सी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर तीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, एक हानि रहित लाइन के कैरेक्टरिस्टिक इंपीडेंस को कहते हैं, लीकेज इंपीडेंस या पीक इंपीडेंस या स्मॉल इंपीडेंस या सर्ज इंपीडेंस। चलिए सभी लोग बताइए। तो देखिए दोस्तों, एक हानि रहित लाइन के कैरेक्टरिस्टिक इंपीडेंस को सर्ज इंपीडेंस कहते हैं। क्या कहते हैं? सर्ज इंपीडेंस। और यदि आपसे पूछ दिया जाए कि सर्ज इंपीडेंस अर्थात जेड सी का सूत्र क्या होता है, तो हम कहेंगे under root L upon C होता है इसका सूत्र। यदि आपसे सूत्र पूछ दे परीक्षा में तो आप ये सूत्र मारेंगे, या दोस्तों ऑप्शन में आपको सूत्र दिया गया दिया जाएगा इस तरह का, तो इसमें आप जो सही मारेंगे ये आप जेड बराबर जेड सी बराबर under root L upon C मारेंगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार सही हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल correct answer, surge impedance. Clear हो गया दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर इकतीस पे कह रहा है क्वेश्चन, उच्चतम वोल्टताओं हेतु केवल तीन करोड़ में 132 केबी तक उपयोग में लाए जाने वाले केबल कौन सी है? 132 केबी की बात कर रहा है, ध्यान रखिएगा, एक तो 132 केबी तक के उपयोग के लिए। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया गया तेल पूरित केबल, और बी ऑप्शन दिया गया है एस एल केबल, और सी ऑप्शन दिया गया है गैसीय दाब केबल, और डी ऑप्शन दिया गया है पटित केबल। तो कौन सा ऑप्शन आपको यहाँ पर सही लग रहा है? चलिए सभी लोग बताइए।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ट्रांसमिशन लाइन से जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे आप UPPCL TG2 का परीक्षा दे या आप यहाँ पर कोई भी टेक्निकल एग्जाम की परीक्षा दे, तो इसमें से क्वेश्चन आता ही आता है। और यदि आप ITI के भी पढ़े तो इस तरह के क्वेश्चन जरूर एक आध दो पूछ दिया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर जो सी दिया गया है, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, गैसीय दाब केबल। क्यों? क्योंकि दोस्तों देखिए उच्चतम वोल्टताओं के लिए केवल 3 करोड़ में 132 केवी तक उपयोग में लाया जाता है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। और गैसीय दाब जो केबल होती है ये आपका 132 केवी तक के बनाई जाती है और इसका उच्चतम वोल्टताओं के लिए प्रयोग किया जाता है। मतलब कि हम कह सकते हैं कि उच्चतम वोल्टताओं केबल जो होता है 3 करोड़ में 132 तक के उपयोग में लाए जाने वाले ही केबल को हम क्या बोलते हैं, गैसीय दाब केबल बोलते हैं। और गैसीय दाब केबल को एकल करोड़ के रूप में 400 केबी तक के लिए भी उपयोग में लाई जा सकती है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, लाई जा सकती है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आ, हम ला सकते हैं, लेकिन यहाँ पर कहा जाता है कि इसको लाई जा सकती है, कोई भी दिक्कत नहीं होता है। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर। आइए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 132 पे। कह रहा है क्वेश्चन, यांत्रिक परीक्षण को किस प्रकार के कुचालक पर किया जाता है। चलिए यहाँ पर आपको दो ही ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, पहला ऑप्शन और दूसरा ऑप्शन। पहला ऑप्शन है कौशल प्रारूपी और बी ऑप्शन देखिए पिन प्रारूपी। ये क्वेश्चन मैं आपको एक बुक के माध्यम से बता रहा हूँ, कुछ लोगों को यहाँ पर थोड़ा सा और टाइप करके नहीं मिला तो कुछ लोगों को बेकार लग रहा होगा, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ा सा वीडियो को ध्यान से देखिए, क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है यांत्रिक परीक्षण को किस प्रकार से कुचालक पर किया जाता है। कुछ लोग इसका आंसर नहीं दे पा रहे हैं। देखिए दोस्तों, यांत्रिक परीक्षण पिन टाइप जो इंसुलेटर होता है उससे संबंधित ये क्वेश्चन पूछा जो कि कुचालक होता है, और ये इस पर ही कार्य किया जाता है, मतलब कि इस पर ही ये पिन टाइप इंसुलेटर पर किया जाता है परीक्षण। और जो मैकेनिकल सामर्थ्य जो परीक्षण होता है उसमें एक मिनट के लिए अधिकतम जो लोड होता है 250% लागू किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी पिन प्रारूपी। आपने इंसुलेटर का नाम सुना होगा जो कि एक होता है आपका अंडाकार इंसुलेटर, जो कि आप देखे होंगे, जो कि आपके अगल बगल जो भी पोल होंगे उसके नीचे आपको एक यहाँ पर छरिया टाइप का लटका हुआ नजर रहा था और बीच में आपका एक पत्थर का यहाँ पर गोल होता है, ठीक है, वो आपका होता है इंसुलेटर, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। उसी से संबंधित ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसलिए मैं आपको उदाहरण के माध्यम से वही बताया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 33 पे। कह रहा है क्वेश्चन, ट्रांसमिशन लाइनों में प्रोपेगेशन वेग का मान होता है, मतलब कि उसका जो मान कर ज्ञात करने का जो सूत्र होता है वो क्या होता है।
देखिए प्रो जो प्रोपेगेशनल वेग का जो मान होता है उसको हम भी से डिनोट करते हैं, तो भी बराबर क्या हो जाता है, जैसे कि ऑप्शन देंगे भी बराबर one upon under root L C या भी बराबर under root L by C, या यहाँ पर दिया गया भी बराबर अंडर रूट एल सी या भी बराबर under root C by L. तो यहाँ पर आपको करेक्ट करेक्ट आंसर कौन सा लग रहा है? तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ट्रांसमिशन लाइन में जो प्रोगेशनल वेग होता है उसका मान होता है भी बराबर one upon under root L C, ठीक है, यही होता है। और ट्रांसमिशन लाइन में प्रोगेशन का जो उपयोग होता है वो आपका माप के उपयोग के लिए किया जाता है, मतलब कि मापने के उपयोग में इसको लाया जाता है। और जो इसमें पैरामीटर होता है, ठीक है, इसमें भी पैरामीटर का भी प्रयोग किया जाता है। वो पैरामीटर को शुरू में जो परिपथ का जो तकनीकी विशेषता जो निर्देश है उसको यहाँ पर उसको रख रखाव और जुड़ाव घटाव के लिए उसका प्रयोग किया जाता है। तो आप पैरामीटर को भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, भी बराबर one upon under root L C. A option यहाँ पर हम बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, तीर तीन कोर फ्लेक्सिबल केबल में न्यूट्रल का रंग होता है काला, नीला, भूरा, हरा। तीन कोर फ्लेक्सिबल केबल की बात करें, फ्लेक्सिबल मतलब क्या होता है, लचकदार होता है। क्या होता है दोस्तों, लचकदार, मतलब कि दो खंभों के बीच की जो यहाँ पर लचक होती है, ठीक है, उसको तो हम सैग बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर फ्लेक्सिबल बोला तो यहाँ पर लचकदार हम यहाँ पर कह सकते हैं, जो यहाँ पर लचकदार होता है। तो फ्लेक्सिबल मतलब लचकदार ही होता है, इसको आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पर कह रहा है कि जो न्यूट्रल का जो रंग होता है वो कैसा होता है, काला होता है, नीला होता है, भूरा होता है, हरा। ये तो बहुत ईजी हो गया, ये तो फर्स्ट ईयर लाइक क्वेश्चन है भाई, इसका तो आप आंसर दे सकते हैं बिल्कुल करेक्ट, नीला। अर्थात हम कहेंगे दोस्तों कि तीन कोर फ्लेक्सिबल केबल में न्यूट्रल का जो रंग होता है नीला होता है, और अन्य दो नो कोरों का जो रंग होता है वो न, न, लाल और क्या होता है, पीला होता है। और हरे रंग का जो प्रयोग होता है वो अर्थ वायर के रूप में किया जाता है, आप सभी को मालूम है। तो यहाँ पर सही हो जाता है हमारा क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतीस पे कह रहा है क्वेश्चन, एसी ट्रांसमिशन प्रणाली पर डीसी ट्रांसमिशन प्रणाली के लाभ क्या है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको कम नहीं समझिएगा, क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे कि पहला ऑप्शन दिया गया डीसी प्रणाली की किफायती है लंबी दूरी के लिए, बी ऑप्शन दिया गया डीसी प्रणाली में कोई त्वचा प्रभाव नहीं होता, सी ऑप्शन देखिए कोरोना सीमा डीसी सर्किट की तुलना में एसी सर्किट में अधिक है, और डी ऑप्शन देखिए उपयुक्त सभी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चलिए एक बार सभी लोग आंसर दे लीजिए। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है, सभी ऑप्शनों के पढ़ने के बाद यहाँ पर हमारा जो बी ऑप्शन मिलता है ये बिल्कुल करेक्ट मिलता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों एसी ट्रांसमिशन प्रणाली पर एसी सॉरी एसी ट्रांसमिशन प्रणाली पर जो डीसी होता है, ये डीसी ट्रांसमिशन प्रणाली के लाभ जो होते हैं ये बहुत सारे होते हैं, ठीक है। अर्थात यहाँ पर हम कहेंगे कि जो हमारा सॉरी ऑप्शन नंबर जो डी दिया गया ये करेक्ट हो जाता है। सभी को पढ़ने पर ये हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाता है, क्योंकि दोस्तों ये जो आपका दिया गया डीसी प्रणाली किफ़ायती है, जो कि ये बहुत ही अच्छी बात है। और यहाँ पर ये आपने नोट में पढ़ा होगा, ओ सॉरी, यहाँ पर मैंने अपने नोट में लिखा था। तो डीसी प्रणाली जो होता है किफ़ायती होता है और लंबी दूरी के लिए होता है, और डीसी प्रणाली में कोई त्वचा प्रभाव नहीं होता है और कोरोना सीमा डीसी सर्किट की तुलना में एसी सर्किट में अधिक होता है, ठीक है। तो ये जो सारे ऑप्शन जो आपको दिए गए ये बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया गया है। तो यहाँ पर हम कहेंगे कि ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आते हैं हम इकतीस पे। कह रहा है क्वेश्चन कि बेस लोड अधिकतम मांग के रूप में ही है तो एक प्रणाली में लोड फैक्टर होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एक होगा, शून्य होगा या अनंत होगा या एक प्रतिशत। बेस लोड अधिकतम मांग के रूप में ही है तो एक प्रणाली में लोड फैक्टर होगा। चलिए सभी लोग इसका आंसर दे लीजिए एक बार सभी लोग। तो देखिए दोस्तों, बेस लोड अधिकतम मांग के रूप में ही है, मतलब कि जो लोड फैक्टर एक होगा वही आपका होगा। तो यहाँ पर एक कौन सा दिया गया, एक दिया गया। क्यों दोस्तों यही क्यों क्यों सही होगा? आप सभी को यहाँ पर रीजन भी तो चाहिए, आखिर एक ही क्यों सही होता है? क्योंकि दोस्तों इस प्रणाली में बेस लोड की औसत जो लोड होती है ये औसत लोड से दर्शाया जाता है और औसत लोड की बेस लोड होता है। और लोड फैक्टर का जो सूत्र होता है क्या होता है, औसत लोड अपान अधिकतम मांग होता है। और जब बेस लोड अधिकतम मांग बराबर हो तब औसत लोड बराबर क्या होता है, तो उस समय इसका औसत लोड होता है यहाँ पर अधिकतम मांग अपान अधिकतम मांग, मतलब कि एक बटे यदि हम एक करते हैं तो यहाँ पर एक जैसे आता है, उसी तरह यहाँ पर बात है कि अधिकतम मांग अपान अधिकतम मांग मतलब कि एक होगा, इसलिए यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, अतिरिक्त उच्च वोल्टेज के अंतर्गत वोल्टेज होते हैं। अतिरिक्त उच्च वोल्टेज के अंतर्गत वोल्टेज होते हैं एक केवी के ऊपर या ग्यारह केवी और, और ऊपर या एक सौ बत्तीस केवी और ऊपर या एक तीन सौ तीस केवी और ऊपर। चलिए सभी लोग बताइए। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अतिरिक्त उच्च वोल्टेज के अंतर्गत वोल्टेज जो होता है 330 केवी और ऊपर है, मतलब कि उच्च वोल्टेज के अंतर्गत 100 केवी, 132 केवी, एक सौ छियासठ केवी और 230 केवी तक के वोल्टेज आते हैं। वही यदि हम अतिरिक्त उच्च वोल्टेज के अंतर्गत की बात करें तो 330 केवी, 400 केवी और 500 केवी और 765 केवी तक के वोल्टेज आते हैं। और अल्ट्रा हाई वोल्टेज के अंतर्गत जो आता है 1000 केवी आता है, 1000 से सोलह सौ केवी तक ये आते हैं अल्ट्रा हाई वोल्टेज के अंतर्गत, ठीक है। तो इसको भी ध्यान रखिएगा आप। और यहाँ पर हम कहें तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। 330 केवी से ऊपर के जो आते हैं वो आपका उच्च वोल्टेज के अंतर्गत आता है, तो यहाँ पर हम डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पे, अड़तीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, बिजली संयंत्र में इस्तेमाल कोयला निम्न रूप में से किया जाता है, स्टीम कोयला, चारकोल या कोक या नरम कोयला, कौन सा इसमें इस्तेमाल किया जाता है?
थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है ये, और ये तो आईटीआई लेवल का क्वेश्चन नहीं है, इसको कवर मैंने कर दिया। बुक में है क्वेश्चन, इसके बारे में बताया गया है, लेकिन ये परीक्षा में ऐसा क्वेश्चन नहीं आता इतना हार्ड। तो देखिए दोस्तों, बिजली संयंत्र में इस्तेमाल जो कोयला होता है स्टीम कोयला के रूप में ही जाना जाता है, और स्टीम जो कोयला होता है आपका एंथ्रासाइट और जो बिटुमिनस होता है उसके बीच के अन्य प्रकार के कोयला का होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर स्टीम कोयला। और भी बहुत सारे इसमें कोयला के अंतर्गत आते हैं जिसका प्रयोग इसमें किया जाता है, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर उनतालीस पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन, यदि पारेषण टावरों की ऊंचाई बढ़ जाती है तो निम्न मापदंडों में किसके बदलने की संभावना है? प्रतिरोध या इंडक्टेंस या कैपेसिटेंस या उपयुक्त में से कोई। चलिए सभी लोग बताइए। तो देखिए दोस्तों, पारेषण टावरों की जो ऊंचाई है यदि हम बढ़ा देते हैं या बढ़ जाती है तो कैपेसिटेंस के मान में बदलने की संभावना होती है। मतलब कि टावरों की यदि ऊंचाई मतलब कि बढ़ाए जाए तो चालकों की जो भूमि की दूरी होगी, जो लंबाई होगी, ठीक है, आ, जैसे कि आ, भूमि की लंबाई होगी तो वो भी क्या होगी, वो भी बढ़ेगी। इसलिए यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 40 पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा डीजल इंजन बिजली संयंत्र का हिस्सा नहीं है? कूलिंग टावर या पेनस्टॉक या तेल पंप या स्ट्रेनर। सभी लोग वीडियोज पर लाइक कर दे और जो लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और डेली रात आठ बजे आप तैयार रह जाइए कीजिए। डेली रात आठ बजे हमारी क्लास स्टार्ट होती है। तो देखिए दोस्तों, जो पेन स्टॉक होता है इसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 40 की निम्न में से कौन डीजल इंजन बिजली संयंत्र का हिस्सा नहीं है? तो पेन स्टॉक, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो हमारा बी दिया गया ये बी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों पेन स्टॉक डीजल इंजन बिजली संयंत्र का हिस्सा नहीं है, क्योंकि पेन स्टॉक का जो प्रयोग होता है जल विद्युत संयंत्र में किया जाता है। तो यहाँ पर हम बी ऑप्शन करेक्ट मारेंगे और क्वेश्चन निगेटिव टाइप का है, इसको ध्यान रखिएगा, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो सभी यहाँ पर ऑप्शन सही हो जाएंगे, यदि यहाँ पर निगेटिव नहीं मतलब कि नहीं रहता तो सभी सही हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर जब नहीं है तो हम पेन स्टॉक मारेंगे, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही क्वेश्चन कवर किया गया था। उम्मीद है आपको क्वेश्चन पसंद आए होंगे। पसंद आएगा तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिएगा और डेली रात आठ बजे तैयार कीजिए। और जब तक यहाँ पर एग्जाम आपका नज़दीक आकर भी ख़त्म नहीं हो जाता तब तक आपकी ये क्लास चलती रहेगी।